सर, कम उम्र में भी diabetes, मधुमेह के पेशेंट्स बढ़ रहे हैं और बड़ी तेजी से वृद्धि हो रही है, कारण क्या है? और जो हम 3 मंथ्स का शुगर टेस्ट कराते हैं लगभग 15 से 20 आ जाता है HbA1c, तो क्या क्यूरेबल है?
सर, diabetes mellitus, Ayurveda में इसको मधुमेह कहते हैं, और ये मेनली दो प्रकार की है। एक तो ड्रग डिपेंडेंट diabetes mellitus जो औषधि द्वारा ठीक की जा सकती है, दूसरा इंसुलिन डिपेंडेंट diabetes mellitus जिसमें कि इंसुलिन देनी आवश्यक होती है। अगर आप मुझसे ये पूछें कि देखिए, diabetes में ना दो प्रकार से मनुष्य अपने परिवार को नुकसान देता है। एक तो स्वयं अपने लिए, मान लीजिए मैंने खान पान स्वयं नहीं सही नहीं रखा और मुझे diabetes हो गई, तो diabetes जैसा कि आपको मालूम है जेनेटिक होती है, आने वाली जो पीढ़ी होगी हमसे, हम उसको खुद diabetes के लिए तैयार कर देंगे। मतलब आदमी खुद भी गया और अगली पीढ़ियों को भी diabetes के लिए उसने तैयार कर दिया। ये मैसेज इसलिए मैं श्रोताओं को देना चाहता हूँ कि diabetes को बहुत स्ट्रांगली अपने मन में ये रखे कि मुझे भी ना हो, मेरे आने वाले परिवार को भी ना हो, ऐसे उपचार, ऐसे बचाव मैं करूं जिससे हम बचें। diabetes एक सेल्फ क्रिएटेड डिजीज़ है जो कि हम अपने खान पान और अपनी तनाव वाली जीवन शैली से खुद पैदा करते हैं। खान पान में कैसे? देखिए, हमारी बॉडी में जो औसतन ब्लड है वो 5 लीटर है और उसका एक शुगर लेवल निश्चित है कि इस 5 लीटर में इतना शुगर होना चाहिए, इतना कोलेस्ट्रॉल होना, हर चीज़ एक निश्चित मात्रा है। अगर हमने खान पान बढ़ा दिया, एक्सेसिव मतलब शुगर इनटेक किया, एक्सेसिव फैट इनटेक किया, तो अल्टीमेटली तो बॉडी में जाके वो ग्लूकोज के फॉर्म में आनी ही आनी, तो वो शुगर इनटेक हमारा बढ़ेगा। और उसी हिसाब से हमने अगर वर्जिश नहीं की, व्यायाम नहीं किया, तो हम निश्चित रूप से अपनी बॉडी को diabetes mellitus की तरफ ले जाएंगे। इस जो ड्रग डिपेंडेंट वाली diabetes है इसी को टाइप 2 कहते हैं, इंसुलिन वाले को type 1 कहते हैं। कहने का अभिप्राय ये है कि diabetes को अगर हमें कंट्रोल करना है तो हम निश्चित 40 मिनट से 1 घंटा व्यायाम करें। अगर हमारा HbA1c, जैसे आपने 15 से 20 कहा, ये तो बहुत ज़्यादा कहा आपने, HbA1c की जो नॉर्मल वैल्यू है वो 5.5 है।
5.5।
इससे ऊपर अगर जाती है 7, 8, 9, 10 तो हम उसको मेडिसिन से कवर कर सकते हैं, और उससे ऊपर जाती है तो फिर हमको इंसुलिन की मदद लेनी पड़ती है।
और अगर हम स्ट्रॉन्ग will power से उसको कंट्रोल करते हैं, अपने खान पान में सुधार से, अपने व्यायाम से और अपने स्ट्रेस लेवल को कम करके, तो निश्चित रूप से हम diabetes को कंट्रोल कर सकते हैं 100%, प्रोवाइडेड ये प्रैक्टिस ग्रेजुअल हो और रेगुलर हो, रेगुलर नियमित रूप से। अगर 365 दिन हम खाने का अधिकार रखते हैं तो 365 दिन हमको व्यायाम करने का भी अधिकार होना चाहिए। 365 दिन हम 10 से 20 मिनट मेडिटेशन करें या शवासन में बैठें या किसी भी फॉर्म में हम डीप ध्यान लगाएं, ताकि हमने ऐसे भी बहुत लोग देखे हैं, पेशेंट, सैकड़ों पेशेंट देखे हैं जो डाइट कंट्रोल करते हैं, लाइफस्टाइल बहुत अच्छा है, परंतु उनका स्ट्रेस लेवल बहुत हाई है और उससे भी उनको diabetes होती है, क्योंकि diabetes के मेन कॉजेज़ में स्ट्रेस भी बहुत बड़ा कॉज है। तो आज की यंगस्टर्स को या जनरेशन, हमारी जो अपकमिंग जनरेशन है, उसको ये विशेष, चाहे वो कंप्यूटर पे काम करे, चाहे वो कोई भी प्रोफेशन करे, प्लीज़ अपना स्ट्रेस लेवल कम से कम रखें, अपनी सनातन वैल्यूज़ से ज़रूर जुड़ें। सनातन वैल्यू मीन जो हमारी नेचर से कनेक्टेड है। अब देखिए ना, हमारे यहाँ प्रकृति की पूजा होती है, मीन्स हम प्रकृति में हर चीज़ के आभारी हैं, और उसको अपनी जीवन शैली में लाए। और आप देखिए, आपका हरियाणा का ही नीरज लड़का, आपकी हरियाणा की मानुषी छिल्लर, आपके हरियाणा के कितने बच्चे वर्ल्ड में अपना नाम रोशन कर रहे हैं इस देश का। तो हम सब क्यों नहीं कर सकते? बस उसके लिए एक ही चीज़ चाहिए, स्ट्रांग will power. और will power तीन चीज़ से बनती है, self confidence, attachment to duties, हम अपनी ड्यूटीज से जुड़े, और तीसरा स्टेबल माइंड, हमारा माइंड स्टेबल हो, हर चीज़ हम हमारा माइंड डायरेक्ट करें, ना कि हमारी इच्छाएं हमको डायरेक्ट करें। अगर हम स्ट्रांग will power से अपने को कंट्रोल करते हैं तो निश्चित रूप से हम diabetes का हर बीमारी को फतेह कर सकते हैं। परंतु इसके साथ साथ एक चीज़ और कहना चाहूँगा, प्योरिटी ऑफ माइंड भी बहुत ज़रूरी है। राग, द्वेष, निंदा से भी हर बीमारी बढ़ती है। कृपया इस माइंड को भी क्लीन रखें। नमस्कार।